बिहार के बकसर में आरजेडी नेता ने प्रेस कॉन्फरेंस में खुले हाम लहराई आटोमेटिक राइफल माउजर थाटी नाम की है राइफल का सिबिलियनों को नहीं मिलता है लाइसेंस मालव मिर के लिए राजेज जोहरी की खबर EVM को लेकर विपक्षी दलों के तीखे बयान हर न्यूस चैनल पर चल रहे थे पर अधिकतर की भाषा लोकतंत्र के दाइरे में ही थी लेकिन बिहार के बकसर से आरजेडी नेता रामचंदर सिंग यादव ने बाकाइदा प्रेस कॉन्फरेंस करके सरकार को ग्रहियोद छेडने तक की धमकी दे डाली यही नहीं आचार सहीता के चलते जहां सबके लाइसेंसी हतियार जमा हो जाते हैं ऐसे में यादव ने खुले आम माउजर थाटी नाम की आटोमेटिक राइफल प्रेस के सामने लेराई और दोहराया कि अगर रिजर्ट वेपरीथ हुआ तो वे विद्रोह कर देंगे जात रहे कि उक्त राइफल सिविलियनों के पास होना भी गलत है मालबा अंचल की जामनिया रियासत के वरतमान महराज शालिवाहन सिंग ने टीवी पर जैसे ही इस दृष्ट को देखा तुरंत बिहार के डीजीपी और बकसर के एसपी को इस बात से अवगत कराया दोनों अधिकारियों ने मामले पर संग्यान लिया और सुना है कि पुलिस एक्षिन शुरू होते ही यादब भूमिगत हो गए खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल दबाएं